अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Dr waleed है। मैं शोबा क़ल्ब का स्पेशलिस्ट हूँ, यानी कि दिल की बीमारियों का स्पेशलिस्ट हूँ। मैं अपनी ड्यूटीज़ फौजी फाउंडेशन हॉस्पिटल रावलपिंडी में सर अंजाम देता हूँ। मैं वहाँ पे as a consultant cardiologist हूँ। आज मैं आपको angiography जो दिल का एक टेस्ट है उसके बारे में बताऊँगा कि उसकी कब कराई जाती है और उसको कराने के लिए क्या तदाबीर इस्तेमाल करनी होती है। Angiography जो है, दिल की angiography है, वो दो तरह की होती है। एक जो सीटी स्कैन से हम दिल की शरियानें देखते हैं उसको हम सीटी angiography कहते हैं। इसमें सीटी angiography सिर्फ एक सीटी स्कैन है। वो जो सीटी स्कैन करते हैं उसमें दिल दिल की शरियानों के अंदर हम इंजेक्शन दे के सीटी स्कैन करते हैं और वो इंजेक्शन जो है वो नॉर्मल एक कैनुला जो होता है उसके ज़रिए इंजेक्शन लगाते हैं और उसके साथ ही हम सीटी स्कैन करके देख लेते हैं कि दिल की शरियानों में तंगी है कि नहीं है। सीटी एंजियो के लिए चार से पाँच घंटे का खाली पेट होना बड़ा ज़रूरी है। उसके साथ सीटी एंजियो से पहले जो गुर्दों के टेस्ट हैं वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सीटी एंजियो में हमने डाई देना होता है तो डाई जो है वो गुर्दों पे असर करता है। तो अगर तो गुर्दों के टेस्ट ख़राब हैं तो उसमें अमूमन हम सीटी एंजियो नहीं कर सकते। और इसके अलावा अगर किसी जिस मरीज़ के दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा तेज़ है तो वो उसके लिए हम एक धड़कन कंट्रोल करने के लिए दवाई देते हैं, क्योंकि अमूमन सीटी एंजियो अगर दिल की धड़कन 80 से ऊपर तजवीज़ कर रही है तो हम उसमें सीटी एंजियो नहीं कर सकते। तो दिल दिल की धड़कन कंट्रोल करने के लिए दवाई दे के हम उसके बाद फिर हम सीटी एंजियो करते हैं। इसके अलावा जो कन्वेंशनल angiography होती है जो अमूमन हम कैथ लैब के अंदर करते हैं, उसकी जो इंडिकेशन है उसमें सबसे पहले तो दिल का किसी का अटैक हुआ हो उसमें करते हैं। इसके अलावा दिल की किसी की कमज़ोरी हो उसमें की जा सकती है। इसके अलावा दिल के वाल्व की लीकेज हो और वाल्व की तब्दीली करनी हो तो उसमें अमूमन जो सर्जन हैं वो हमें कहते हैं कि पहले angiography करें कि देख लिया जाए कि दिल की शरियानों का हाल क्या है, कि अगर दिल की शरियानों में भी तंगी है तो आप वाल्व तब्दील करने के लिए सर्जरी, ओपन हार्ट सर्जरी कर ही रहे हैं, अगर शरियान में तंगी है तो साथ उसको भी फिक्स कर दिया जाए। तो दिल के जो वाल्व के मसले होते हैं उसमें भी अमूमन सर्जन जो हैं वो पहले angiography कराते हैं। Angiography के लिए ज़रूरी ये है कि खाली पेट चार से छः घंटे का खाली पेट होना बहुत ज़रूरी है। इसके जो टेस्ट हैं इसे angiography से पहले उसमें जो ज़रूरी टेस्ट हैं उसमें ब्लड सीपी जो होता है कि उसमें देखा जाए कि खून की कमी तो नहीं है। अमूमन खून की अगर कमी हो तो ये हम टेस्ट नहीं करते। इसके अलावा गुर्दों का टेस्ट आर एफ टी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस जो कन्वेंशनल angiography में भी हम डाई देते हैं और जो है गुर्दों पे असर कर सकता है। तो अगर गुर्दों के टेस्ट ख़राब हैं तो हम अमूमन ये angiography अवॉइड करते हैं या फिर पहले से हाइड्रेट करके हम angiography करते हैं और हाई रिस्क के साथ angiography करते हैं। इसके अलावा जिगर का टेस्ट यानी कि एल एफ कराना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर हम angiography के साथ अगर हम स्टेंट करते हैं और उन हम जो है जो कोलेस्ट्रॉल की दवाई देते हैं तो वो जिगर के टेस्टों को ख़राब कर सकती है। इसीलिए हमें पहले से जिगर का स्टेटस पता होना बहुत ज़रूरी है। तो जिगर के टेस्ट जो यानी कि A L T, L F T जो पूरे हैं हमें वो कराना बड़ा ज़रूरी है। इसके अलावा जो है हेपेटाइटिस बी सी का टेस्ट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो कन्वेंशनल angiography है ये थोड़ा इन्वेसिव प्रोसीजर है। इसमें जिस तरह के इसको समझ लें कि माइनर सर्जरी टाइप होता है, तो इसमें जिस तरह सर्जरी में से पहले हेपेटाइटिस स्टेटस पता होना बहुत ज़रूरी है, तो इसमें भी हमें हेपेटाइटिस बी सी का टेस्ट बहुत ज़रूरी होता है। इसके अलावा छाती का एक्सरे, और आजकल क्योंकि कोरोना का दौर चल रहा था और अभी भी उसमें कुछ उसकी लहर कोई आई हुई है, तो कोरोना का टेस्ट हमें जो रैपिड एंटीजन है वो करवा लेते हैं। angiography के लिए मैंने पहले से बता दिया कि चार से छः घंटे का खाली पेट बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा जो कंसेंट बहुत ज़रूरी है मरीज़ का, मरीज़ को बताना, ये पता होना बड़ा ज़रूरी है कि इसमें क्योंकि ये कन्वेंशनल angiography इन्वेसिव टेस्ट है, तो अगर सिर्फ angiography हो तो इसमें point one percent risk of complication होता है। कॉम्प्लिकेशन से मुराद खुदा ना खास्ता फालिज होना, खुदा ना खास्ता जिस एक्सेस साइड से हम जा रहे हैं वहाँ पे ब्लीडिंग होना, खुदा ना खास्ता इन्फेक्शन होना, या खुदा ना खास्ता ऑन टेबल death होने का भी खदशा होता है। लेकिन ये रिस्क बहुत कम यानी कि पॉइंट वन परसेंट होता है, यानी कि हज़ार में से एक बंदे में। और अगर हम angiography के साथ angioplasty करते हैं तो ये रिस्क बढ़ के एक परसेंट हो जाए, यानी कि सौ में से एक मरीज़ में ये रिस्क हो सकता है। ये उन लोगों के लिए है जिनकी दिल की पंपिंग अच्छी है और जिनका हम दिल की पंपिंग के लिए लफ्ज़ यूज़ करते हैं इजेक्शन फ्रैक्शन, जिनका इजेक्शन फ्रैक्शन अच्छा है। जिनकी दिल की कमज़ोरी है और जिनके गुर्दों के टेस्ट कमज़ोर हैं, उसमें ऑब्वियसली ये रिस्क बढ़ के एक परसेंट से छः सात परसेंट या आठ परसेंट या even more than ten percent भी हो जाता है। तो आज के लिए इतना ही। आपका आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।